जनपद बाँदा में इन दिनों लगातार ठंड और भूख प्यास और इलाज के न मिलने से अन्य गौवंशों की गौशालाओं में मौत की घटना सामने आ रही है। हालाँकि बार बार मौतों के बाद भी जिला प्रशासन लापरवाह बना हुआ है, जिसके चलते गौशालाओं में अन्य गौवंशों की मौतें हो रही हैं। आज भी पलानी थाना क्षेत्र के अंतर्गत खपटिया गाँव में गौशालाओं में गायों की बिजली का तार गिरने के कारण करंट लग जाने से मौत का मामला सामने आया। हालाँकि न्यूज खबर चलने के बाद डीएम, एसपी व आला अधिकारी भी मौके पर पहुँचे। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ गौवंश को लेकर चिंतित और गौवंश के लिए गौशाला बनवाकर भूसा चारे के लिए यूपी के तमाम जनपदों में करोड़ों रुपया भेज रहे हैं, लेकिन करोड़ों रुपए खर्च होने के बावजूद भी अन्य गौवंशों की सरकारी गौशाला में लगातार मौत का सिलसिला जारी है। जी हां, हम बात कर रहे हैं जनपद बाँदा के खपटिया कला की गौशाला की, जहां पर आज गायों की बिजली के करंट लगने से मौत हो गई थी। वहीं गायों की मौत के मामले पर हकीकत जाननी चाहिए तो तमाम ग्रामीण और किसानों ने बताया कि इस गौशाला में जिस प्रशासन और अधिकारियों की लापरवाही के चलते लगातार गौवंशों की मौत हो रही है। आज अभी बिजली में के करंट से 21 मौतों के बाद जिला प्रशासन यहां पर पहुंचा, लेकिन अभी गौशाला में ठंड से मर गए जानवरों में ओरैया बीबीसी गौशाला में गौवंश पड़े हुए हैं। अधिकारी से यहाँ पर खाना पूर्ति करने आते हैं और निरीक्षण करके चले जाते हैं। इस गौशाला में लगातार भूख प्यास और ठंड से अब तक लगभग दो से पचास गौवंशों की मौत हो चुकी है। हम ग्रामीण किसान नगर गौवंश की मौत के बाद जिला प्रशासन के अधिकारियों से कहते हैं तो वहीं अधिकारी हमें जेल भेजने की धमकी देते हैं। वहीं गौरक्षा समिति के कार्यकर्ताओं ने जिला प्रशासन की संवेदनशीलता और लापरवाही के चलते लगातार मौतों की बात कही और सरकार द्वारा भेजा गया बजट का बंदरबाट करने की बात भी कही। जी हां, आपको बता दें कि मौके पर पहुँचे पशु चिकित्सा अधिकारी पीसीओ ने बताया कि जनपद बाँदा के लिए उत्तर प्रदेश की गौशाला में गौवंश के खान पान व रख रखाव के लिए सात करोड़ अस्सी लाख रुपए भेजा गया है। फिलहाल भूख और प्यास से मौत कैसे हो सकती है?
कौन सी गौशाला है ये?
आश्रय पशु आश्रय स्थल है।
अच्छा यहाँ के लिए सर कितना बजट आया है गौवंश के लिए? कितने गौवंश हैं यहाँ पर?
जी समय जितना रहे होंगे उस समय के अनुसार दिया गया था।
अच्छा।
अब अलग अलग का हमें याद नहीं कितना दिया गया है।
नहीं ब्लॉक स्तर पर तो बजट आता है। अभी इस इस गौवंश के लिए इस इस गौ आश्रय के लिए कितना बजट आया हुआ है?
ब्लॉक स्तर पर आता है। बता तो रहा हूँ मुझे एक एक गौशाला का याद नहीं है।
हम्म हम्म।
मैं जो लिस्ट है उस, उस समय जो पशु रहे होंगे उसके अनुसार बजट रिलीज़ किया गया होगा।
अच्छा।
लेकिन जब धन रिलीज़ किया जाएगा तो उस समय सत्यापन के उपरांत ही धन फिर रिलीज़ होगा ब्लॉक स्तर से।
अभी बाँदा जनपद में कुल कितना बजट आया है गौ गौ रक्षा के लिए गौवंश के लिए गौशालाओं के लिए?
सात करोड़ अस्सी लाख
अच्छा अच्छा। तो लगभग कितने जानवर हैं बाँदा जनपद में जो गौ गौ रक्षा केंद्र में रह रहे हैं?
इकतीस हज़ार समथिंग है।
अच्छा। लेकिन सर फिर भी ग्रामीणों का कहना है कि भूख प्यास से जानवर मर रहे हैं कहीं कोई खाना पीने की व्यवस्था ठीक
हम्म। भाई जितनी प्रोसेस है उसको पूर्ण करने में टाइम तो लगता ही है। जैसे आपने कहा कि इसको कितना धन दे दिया, मैं डायरेक्ट नहीं रिलीज़ कर सकता वहाँ से।
हम्म
नीचे हमारे अधिकारी लगे हुए हैं, खंड विकास अधिकारी लगे हुए हैं।
हम्म।
जब वो सत्यापन कर लेंगे तब मतलब कई सीढ़ियों से उतर के आता है कि बीच बीच में सत्यापन होता रहे, इसके बाद ही धन नीचे जाए, आखिरी तक कहीं कहीं गलत न जाए। अब खंड विकास अधिकारी, हमारा पशु चिकित्सा अधिकारी दोनों जब सत्यापन कर लेंगे तब फिर ब्लॉक से धन रिलीज़ करेंगे, उसमें लगता है टाइम। जब तक सत्यापन नहीं करेंगे धन नहीं नीचे जाएगा।
सर सात करोड़ रुपए बजट काफ़ी होता है फिर भी ग्रामीण इस तरह के आरोप लगा रहे हैं।
हाँ बजट तो मतलब इतना आया है ज़िले में, सात करोड़ अस्सी लाख।
कितना आया है? फिर भी सर मतलब ये सवाल क्यों आ रहा है? आखिरकार क्या कहाँ लापरवाही बरती जा रही है कि गायों की भूख प्यास से मौत हो रही है?
कहीं लापरवाही नहीं है इस तरह। धन नीचे ब्लॉक तक आ गया, ब्लॉक से सत्यापन होने के बाद उनको धन दिया जा रहा है।
हम्म, किसी तो कहीं ना कहीं सर लापरवाही हुई जो बता रहे हैं भूख ठंड से मौत हो रही है।
मैं बता रहा हूँ कि सब बगैर ग्राम प्रधान या ग्राम सचिव जो भी उसमें लगे हुए हैं, हमारे एनजीओ जब तक सत्यापन नहीं करा देंगे तब तक धन ब्लॉक से नीचे नहीं आएगा ग्राम स्तर तक।
हम्म।
सत्यापन उपरांत ही नीचे धन आएगा।
सर क्या नाम है आपका?
डॉक्टर I N Singh, मुख्य पशु चिकित्सा अधिकारी।
किस पद पे हैं सर? Thank you.
बाँदा से UP24 News के लिए योगेंद्र प्रताप सिंह की रिपोर्ट।